हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को NTPC लिमिटेड, NHPC लिमिटेड और JK Tyre के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने जस्ट अभी अभी कुछ देर पहले बोनस, स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। एक्चुअल में वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाला है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब जब कह ही दिया है कि ये वाला वीडियो काफी धमाकेदार होने वाला है तो एक बड़े अनाउंसमेंट के साथ ही स्टार्ट करते हैं। कंपनी का नाम है सचेता मेटल्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में लगभग अपने पाँच परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक था और four point eight eight rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो सचेता मेटल्स ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया zero point zero five rupees का। आपको आपके हर एक शेयर पे पाँच पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। अब वैसे अगर आप डिविडेंड वैल्यू को देखेंगे तो आपको भी लगेगा काफ़ी कम है, लेकिन आप खुद देखिए पाँच रुपये से भी कम का शेयर है, पेनी स्टॉक की कैटेगरी में आता है, ऊपर से डिविडेंड अनाउंस करा जा रहा है, तो कहीं ना कहीं एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव चीज़ है। हाँ, मैं डायरेक्टली ये नहीं कह रहा कि आप कंपनी के शेयर में उठा करके अपना कैपिटल डाल दीजिए, पेनी स्टॉक है, इन्वेस्टमेंट करना काफ़ी रिस्की हो सकता है, तो प्लीज़ थोड़ा सोच समझ के ही अपना कोई भी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करिएगा। बाकी डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है अभी तक अपकमिंग में है, because एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, तो बाद में जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी डेफिनेटली मैं आपको इंटीमेट कर दूंगा। आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है मयूख डील ट्रेड लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग हमें डेढ़ परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, टू पॉइंट वन फाइव रुपीस के ऊपर क्लोज हुआ, उससे भी बड़ा पेनी स्टॉक है। अब इस कंपनी की अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो उससे पहले आपको एक बड़ी अपडेट शेयर करता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा हंड्रेड परसेंट फ्री वाला टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के ऊपर मैं स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटअप और वहीं मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप प्रोवाइड करता हूं। आप सभी के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, इसकी गारंटी मैं खुद लेने को तैयार हूं, तो एक बार चेकआउट जरूर से करिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ में मेरे Instagram Page का लिंक भी मौजूद है। अगर आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लेते हैं तो डेली जो भी शेयर के ऊपर बढ़िया बाइंग सेटअप बनता है उस शेयर का नाम, उसका बेस्ट बाय प्राइस और टारगेट प्राइस आप सबके साथ में वहीं अपडेट कर देता हूं। तो चाहे तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, बेनिफिट आपको खूब मिलेगा। अगर हम बात करें मयूख डील ट्रेड के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो इस कंपनी ने जो है बोनस अनाउंस कर दिया है थ्री इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब काफ़ी सिंपल है। अगर आपके पास में इस कंपनी के पांच शेयर्स हैं तो यहाँ पे आपको तीन शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। आपके जो पांच शेयर्स हैं वो आठ शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपको आपके हर पांच शेयर्स के ऊपर में तीन शेयर्स एज अ बोनस दे दिए जाएंगे। इस बोनस को देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है, because ये भी एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, तो डेफिनेटली बाद में जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी I will update you. आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है R D B infrastructure and power. ये कंपनी का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें ढाई परसेंट से ज़्यादा करेक्ट होता देखने को मिला और five hundred and seventy six rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो R D B infrastructure and power ने जो है स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब काफ़ी सिंपल है। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों वो सभी के सभी यहाँ पे दस गुना हो जाएंगे। इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। अब तो आपको पता है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि जैसे ही एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी definitely I will update you. अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सीमेंस लिमिटेड। सीमेंस का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में पॉइंट थ्री परसेंट के एक छोटे से माइनर करेक्शन के साथ seven thousand eight hundred and sixty seven rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो सीमेंस लिमिटेड ने जो है डिविडेंड अनाउंस करके रखा है ट्वेल्व रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे बारह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एक्चुअल में देखा जाए डिविडेंड वैल्यू काफी ज्यादा कम है, बिलो एवरेज है। इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट भी अभी अपकमिंग में है, लेकिन यहाँ पे मैनेजमेंट ने काफी क्लियरली कहा है कि फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी या उससे पहले पहले आपके बैंक अकाउंट के अंदर में जो भी डिविडेंड वैल्यू होगा वो यहाँ पे क्रेडिट कर दिया जाएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है NTPC लिमिटेड। NTPC का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें एक परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला और थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव rupees पे क्लोज हुआ। NTPC की तरफ से एक काफी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट सामने आ रही है। बेसिकली यहाँ पे अगर आपको सीधा डिटेल में ही बताऊं तो यहाँ पे इलारा कैपिटल करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है और इलारा कैपिटल ने जो है NTPC के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाई है और बाइंग रिकमेंडेशन देते हुए फोर हंड्रेड नाइंटी सेवन रुपीस का टारगेट सेट करा है। लगभग थ्री सिक्सटी फाइव रुपीस से लेके फोर नाइंटी सेवन रुपीस तक की एक जो रैली है, या फिर आप कह सकते हैं जो बड़ा अपसाइड मोमेंटम है वो यहाँ पे इलारा कैपिटल एक्सपेक्ट कर रहा है NTPC लिमिटेड के शेयर के ऊपर में। अब NTPC की एज अ कंपनी अगर हम बात करें, सभी को पता है फंडामेंटली फाइनेंशियली NTPC काफी स्ट्रांग है। ऊपर से एक पीएसयू यूनिट है जिसके चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है कंपनी के ऊपर बना हुआ है। अगर आप ऑल ओवर NTPC को देखते हैं, एक्चुअल में कंपनी के अंदर पोटेंशियल काफी ज्यादा है कि लॉन्ग रन में आपको काफी अच्छे रिटर्न्स डिलीवर कर पाए, because कहीं ना कहीं NTPC का जो बिजनेस है डायरेक्टली कह लीजिए इनडायरेक्टली कह लीजिए सोलर पावर या एनर्जी से ही रिलेटेड है और कहीं ना कहीं लॉन्ग रन में ये वाला बिजनेस, ये वाला पूरा का पूरा सेक्टर आपको काफी अच्छा चलता देखने को मिलेगा। अब NTPC की स्पेसिफिकली अगर हम बात कर ही रहे हैं तो आपको एक और चीज़ बता दूं कि NTPC ऑन चार्ट्स, NTPC का जो शेयर है ऑन चार्ट्स काफ़ी ज़्यादा बुलिश है, एक बढ़िया ट्रेंड के अंदर में मूव हो रहा है। हाँ, हो सकता है शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत रिट्रेस कर जाए, यानी कि थोड़ा बहुत नीचे आ जाए, लेकिन एक्चुअल में मिड टर्म तक आते आते लगभग चार पाँच महीने तक भी अगर आप NTPC के शेयर को होल्ड कर लेते हैं तो एक अच्छा खासा रिटर्न आपको काफ़ी ईजिली मिल जाएगा। मैं तो पर्सनली आपको यही सजेस्ट करूंगा, अगर आप थोड़ा सा पेशेंटली कंपनी के शेयर्स को होल्ड कर सकते हैं तो डेफिनेटली गो फॉर NTPC, काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको मिल जाएंगे। जस्ट एक ही कंडीशन है, कुछ महीनों तक आपको कंपनी के शेयर्स को होल्ड करना पड़ेगा। अगर आप ये कर सकते हैं तो डेफिनेटली गो फॉर NTPC।
कंपनी के शेयर को अभी के अभी आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिए और कंपनी के शेयर पर आपकी नजर बना के रखिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है NHPC लिमिटेड। NHPC का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में एग्जैक्टली फ्लैट क्लोज हुआ, 86 रुपीस का क्लोजिंग प्राइस था। अब NHPC की तरफ से भी एक बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट ही सामने आ रही है। अगेन यहाँ पे इलारा कैपिटल जो कि एक जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इन्होंने जो है NHPC के शेयर पे भी बुलिशनेस दिखाई है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया है 118 रुपीस का दिया है। लगभग 86 रुपीस से लेके 118 रुपीस तक की एक जो रैली है इलारा कैपिटल एक्सपेक्ट कर रहा है NHPC लिमिटेड के शेयर के ऊपर में। अब NHPC की एज अ कंपनी बात करें तो यहाँ पे भी काफ़ी चीज़ें कॉमन है। First of all fundamentally financially NHPC काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। सेकंड थिंग, ये भी एक पीएसयू स्टॉक है तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का सपोर्ट, इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट यहाँ भी है। इसके अलावा एक प्लस पॉइंट ये हो जाता है, NHPC कहीं ना कहीं ना एक अच्छे खासे मार्केट वैल्यू पे ट्रेड हो रहा है, यानी कि अगर आप कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन चेक करेंगे तो इस समय आपको खुद पता लगेगा कंपनी की जो वैल्यूएशन है अभी काफ़ी सस्ती है। और अगर आप इस वैल्यूएशन पे यानी कि करंट मार्केट प्राइस पे NHPC के शेयर्स को उठाते हैं तो एक्चुअल में आपको काफ़ी अच्छे गेन्स जो है 2025 के फर्स्ट हाफ के अंदर में ही मिल जाएंगे। NHPC के अंदर पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है, एक सौ अठारह रुपये का टारगेट थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया, बट एक्चुअल में आपको बताऊं तो 2025 जो नया साल है इस साल के स्टार्टिंग के छः महीनों के अंदर आपको एक काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल जाएगा अगर आप ऑल ओवर सीएजीआर कंपेयर करें तो। कहीं ना कहीं देखा जाए NHPC के अंदर भी पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है, ऊपर से आपका investment one point of time तक सेफ एंड सिक्योर है, तो डेफिनेटली अगर आप चाहें NHPC पे भी नज़र बना के रख सकते हैं एंड डेफिनेटली आपके वॉच लिस्ट के अंदर में कंपनी के शेयर को ऐड कर सकते हैं। अब आ जाते हैं इसी के साथ बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। कंपनी का नाम है JK tyre and industries. JK tyre का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें डेढ़ परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला और फोर हंड्रेड एंड सेवन रुपीज़ पे क्लोज हुआ। JK Tyre की तरफ से एक इंपॉर्टेंट और एक पॉजिटिव अपडेट ही सामने आ रही है। बेसिकली यहाँ पे IIFL securities करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इंडिया के अंदर काफ़ी वेल रिप्यूटेड है, शेयर मार्केट पे भी लिस्टेड है and I am pretty sure आप सभी ने IIFL securities का नाम सुना होगा। अब इस ब्रोकरेज फर्म ने जो है JK Tyre के शेयर पे बुलिशनेस दिखाई है और बाइंग रिकमेंडेशन देते हुए दो टारगेट सेट करें हैं। पहला टारगेट है फोर थर्टी सेवन रुपीज़ और जो सेकंड टारगेट है वो है फोर फिफ्टी रुपीज़ का। लगभग चार सौ सात रुपये से लेके चार सौ सैंतीस रुपये और चार सौ पचास रुपये तक की एक जो रैली है या फिर आप कह सकते हैं जो अपसाइड मोमेंटम है वो यहाँ पे IIFL securities expect कर रहा है JK Tyre and industries के शेयर के ऊपर में। अब JK Tyre की एज अ कंपनी अगर हम बात करें, JK Tyre fundamentally financially तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ही, इसी के साथ मार्केट वैल्यू या फिर आप कह सकते हैं जो गुडविल है कंपनी की वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ऑन ग्राउंड अगर आप जाकर के खुद चेक करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। एंड कहीं ना कहीं JK Tyre की अगर हम बात करें तो अपनी इंडस्ट्री का वन ऑफ the leaders है, मार्केट लीडर्स में से एक है और कहीं ना कहीं कंपनी ने पास्ट में भी अपने इन्वेस्टर्स को काफ़ी अच्छी ग्रोथ डिलीवर करी है और there is a very high potential कि आने वाले कुछ महीनों में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ और यहाँ पे JK Tyre डिलीवर कर पाए।
शेयर प्राइस में हमें डेफिनेटली काफ़ी अच्छा इंपैक्ट पड़ता देखने को मिलेगा। चार सौ पचास रुपये तक के टारगेट्स की अगर हम बात करें, एक्चुअल में देखा जाए बड़ा टारगेट नहीं है, ठीक ठाक डिसेंट टारगेट है और एक्चुअल में छः सात महीनों के अंदर में इससे बड़ा टारगेट आपको अचीव होता नजर आएगा और विद इन सिक्स मंथ्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि JK Tyre आपको साढ़े चार सौ रुपये का टारगेट हिट करता देखने को मिले। छः महीने का टाइम भी मैं थोड़ा ज़्यादा ही ले रहा हूँ, एक्चुअल में उससे भी कम टाइम फ्रेम में कंपनी का शेयर ये टारगेट अचीव कर सकता है, लेकिन to be on a safer side आपके पास एक ऐसा कैपिटल होना चाहिए जिसको आप छः महीने तक भी होल्ड कर सकें और आपको अर्जेंट में उस कैपिटल की नीड ना पड़े। तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ आपका जो माइंड है वो छः महीने के हिसाब से मेकअप करके चलिएगा ताकि ईजिली आप कंपनी के शेयर्स को होल्ड कर पाएँ और एक अच्छा खासा रिटर्न अपना कलेक्ट कर पाएँ। एक्चुअल में अगर आप चाहें तो JK Tyre के शेयर पे भी आपकी नज़र बना के रख सकते हैं एंड डेफिनेटली आपके वॉच लिस्ट के अंदर में भी ऐड करिएगा। बाकी JK Tyre हो गया, NHPC हो गया, NTPC हो गया, इन तीनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे Bonus, स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को तो लाइक करना ही करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.